नमस्कार आप देख रहे हैं Special Story मैं हूँ आपके साथ गौर्ण कुमार Special Story में आज हम आपको बताएंगे कि RBI ने 2000 के नौटों को बैंक में जमा करने के निर्देश दिये हैं जिसके बाद विपक्षी नेताओं के ब्यान सामने आए हैं RBI ने 2000 के नौट को 30 स्टमबर तक बैंक में जमा कराने के निर्देश दिये हैं इस फैसले के बाद विपक्षी दलों की तीखी पृत्ति के रिया सामने आए है आमादी पार्टी के नेता और दिल्ली के मुक्यमंतरी अर्विंद केजिवाल ने ट्वीट कर कहा है पहले बोले 2000 का नौट लाने से 22 चार बंद होगा आप बोल रहे हैं 2000 का नौट बंद करने से 22 चार खत्म होगा इसलिए हम कहते हैं प्यम पढ़ा लिका होना चाहिए वहीं मल्लिका अर्जुन खड़के ने कहा है कि आपने पहले नौट बंदी से अर्थववस्था को एक गहरा जख्म दिया था जिससे पूरा असंग्ट छेत्र तभा हो गया मसमी ठप हो गए और करोडो रोजगार गए अब 2000 के नौट वाली दूसरी नौट बंदी क्या ये गलत निर्ने के उपर परदेदारी है एक निस्पक जास से ही कारणामों की सच्चाई सामने आएगी वहीं करनाड़ा के मुक्मंत्री बने कॉंग्रेस नेता सिद्धर अमया ने कहा कि 2000 के नौट पर रोक लगा कर भाजपा अपनी भलताओं से लोगों का ध्यान हटाना चाहती है उनने पूचा है अगर 2000 के नौट पर अपावंदी लगाई जा रही है तो इसे 2016 में लाया ही क्यों गया था प्रदार मंत्री नौट बंदी का गलत इस्तिमाल अपने राजनितिक फायदे के लिए कर रहे हैं साथी समाजबादी पार्टी के अध्यक्स और उत्रपर्देश के पूर मुक्मंत्री अकलेश यादव ने कहा कि RBI के इस फैसले को लेकर मोदी सरकार पर निशान अचादा उनने कहा कि कुछ लोगों को अपनी गलती तेर में समझ माती है 2000 के नौट मामले में भी ऐसा ही हुआ लेकिन इसकी सजा जनता और दोयस्ता ने भोगती है साथन मनमानी से नहीं तमजदारी और इमांदारी सिखलता है वहीं कॉंग्रेस की प्रवक्ता सुप्रिया ने भी 2000 के नौट के मामले में मोदी सरकार को जम कर गिरा है एकदम से ऐसे लगता है कि 8 नवंबर 2016 का वो जो भूत है वो दुबारा से खौफ खिलाने आ गया है फिर से नौट बंदी की बाते होने लगी है 2000 रुपए का जो नोट है अब वो सर्कुलेशन में नहीं रहेगा और आपके पास 30 सितंबर टक का समय है अगर आपके पास 2000 रुपए की करेंसी है तो आप जाकर उसको एक्स्चेंज कर सकते हैं लेकिन एक बात याद रखिएगा एक बार में मात्र 20,000 रुपए के ही 2000 नोट जमा किये जाएंगे अत्वा बदले जाएंगे एकदम से हड़कम सा मच गया है क्योंकि याद तो हो गई आपको 8 November की वो रात मित्रों आज रात से तो हुआ क्या था मोधी जी ने 500,000 रुपए के नोट को डी मॉनिटाइज कर दिया था मतलब प्रतिबंधित कर दिया था यह अलग बात है कि 99 प्रतिशत प्रतिबंधित पैसा बैंकों के पास वापस आ गया 16,000 करोड रुपए मात्रा RBI के पास नहीं आए लेकिन चौकाले वाली बात यह है कि नई करेंसी चापने में 21,000 करोड रुपए खर्चा हो गया और ATM recalibration अलग से करना पड़ा तो इससे मिला क्या? आपको समझाती है उससे क्या मिला? इससे मिला हमारा GDP growth rate आधा हो गया 8.2 से 4.1 हो गया 35,000,000 नौक्रिया तो तुरंत नश्ट हो गई कल कार खाने लगू मध्यमुद्योग बंद हो गया लेकिन मोदी जी किसे हग पर कोई फरक नहीं पड़ा वो अलग बात है कि 7 साल से नोडबंदी का नाम नहीं लेते हैं उसके बाद आगे सुन लीजिए पहले कहा गया black money खतम हो जाएगा black money तो बिलकुल खतम नहीं हुआ है जबरदस्त black money चल रहा है फिर कहा गया cash खतम हो जाएगा 17,64,000 क्रोड cash था नवंबर 2016 में अब 37,000,000 क्रोड है double से भी जागा फिर कहा गया terror funding बंद हो जाएगी अभी रजवरी और पुंच में हमारे पाच-पाच जावाज शहीद हुए और मोदी जी एक शब नहीं बोलते हैं लेकिन terror funding पेधड़क चल रही है और फिर अंत में कहा गया कि नकली नोट जो है वो बंद हो जाएगे 300 करोड से जादा के उपर के 2016 से भी तक नकली नोट भी पकड़ दिया गये तो एक भी ऐसा परणाम नहीं था वहाँ पर भी निलबटा सन्नाटा रहे स्पेशल स्टोरी में मेरे साथ इतना ही फिर मिलेंगे एक नई स्टोरी के साथ नमस्कार